Hi guys, welcome back to this channel. और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं angioedema के बारे में। तो angioedema मतलब कि आप इमेज में देख सकते हो ऐसी सूजन बन जाती है, वो लिप के आसपास बन जाती है, आंख के आसपास बन जाती है, हाथ, पैर, उसके अलावा देखें तो आपके प्राइवेट पार्ट, जेनिटल एरिया के ऊपर भी ऐसी सूजन बन जाती है। यहाँ पे ये जो सूजन रहती है इसमें दर्द नहीं होता, ओके। तो ये किन किन कंडीशन की वजह से रह सकती है? तो मोस्ट कॉमनली ये देखने को मिलती है हमें एलर्जिक रिएक्शन की वजह से। मतलब कि आपको किसी चीज़ की एलर्जी है, जैसे कि कईयों को रहती है नट्स की एलर्जी, सेल्फीज़ की, दूध, अंडे, इन सब की एलर्जी रहती है, तो उन उसकी वजह से यहाँ पे ऐसी सूजन देखने को मिल सकती है। उसके अलावा देखें तो किसी को पर्टिकुलर दवाई की एलर्जी रहती है, जैसे कि कईयों को रहती है एंटीबायोटिक की, जिसमें पेनिसिलिन, तो उसकी वजह से भी यहाँ पे ऐसी सूजन देखने को मिल सकती है, angioedema देखने को मिल सकता है। उसके अलावा और भी दवाई होती है, जैसे कि खून को पतला करने वाली जो दवाई रहती है, एस्पिरिन है, कईयों को उसकी भी एलर्जी रहती है। उसके अलावा पेन किलर, दर्द को कम करे वैसी दवाई जिसमें आइबुप्रोफेन है, तो उसकी वजह से भी यहाँ पे ऐसी सूजन देखने को मिल सकती है। उसके अलावा देखें तो हाई बीपी की, हाइपरटेंशन की दवाइयाँ आती है, जिनमें एनालेप्रिन है, रेमिप्रिल है, लोजार्टन है, तो ऐसी दवाइयों की वजह से भी यहाँ पे एलर्जिक रिएक्शन की वजह से ऐसी सूजन देखने को मिल सकती है। यहाँ पे पेनिसिलिन जैसी जो दवाई है, एंटीबायोटिक है, उसकी वजह से कई बार anaphylactic shock भी बन जाता है। ना वो एनाफाइलैक्सिस क्या होता है? तो एनाफाइलैक्सिस मतलब कि हाइपर एक्टिविटी, आपकी जो एलर्जिक रिएक्शन है कुछ ज़्यादा ही एक्टिवेट हो जाती है, तो उसको बोलते हैं एनाफाइलैक्सिस। और उसकी वजह से जो shock देखने को मिलता है हमें, तो उसको बोलते हैं anaphylactic shock. Shock मतलब क्या? तो shock मतलब कि आपके जो ऑर्गन्स है उनको अच्छे से खून सप्लाई न होना, ओके, अच्छे से खून न पहुंचना, तो उसकी वजह से क्या रहेगा कि वो जो ऑर्गन है वो फेल हो सकता है। उसमें देखें तो किडनी फेल हो सकती है, हार्ट फेल हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन होती है, ओके, इसको जल्दी से ट्रीट करना रहता है। यहाँ पे होता है anaphylactic shock. तो anaphylactic shock में ब्लड प्रेशर है, आपकी, आपका खून का बहाव है वो अचानक से गिर जाना, ओके, तो बीपी कम होना। उसके अलावा देखें तो सांस में परेशानी रहना, आपकी पल्स डाउन होना, पल्स कम होना, उसके अलावा चक्कर आना, उल्टी होना, ये सब सिम्टम देखने को मिलते हैं हमें anaphylactic shock की shock में। तो anaphylactic shock जो होता है उसकी वजह से भी यहाँ पे angioedema देखने को मिल सकता है। उसके अलावा और भी कंडीशन होती है, ये जेनेटिकली भी देखने को मिलता है। आपकी फैमिली में किसी को ऐसी प्रॉब्लम रहे पहले थी तो आप में भी ऐसी प्रॉब्लम रह सकती है। जेनेटिकली में देखें तो एक प्रोटीन होता है सी वन इनहिबिटर प्रोटीन, जब उसकी डेफिशिएंसी होती है तो उसकी वजह से भी यहाँ पे angioedema देखने को मिल सकता है। उसके अलावा देखें तो एनजाइटी की वजह से आप चिंता कर रहे हो उसकी वजह से भी ऐसी सूजन देखने को मिल सकती है। आप कईयों में ठंडा या फिर गर्म चीज़ के संपर्क में आते ही ऐसी सूजन देखने को मिल सकती है। उसके अलावा कोई माइनर इन्फेक्शंस लगा है, आपको चेप लगा है तो उसकी वजह से भी देखने को मिल सकता है। सर्जरी की वजह से भी देखने को मिल सकता है। उसके अलावा देखें तो प्रेगनेंसी की कंडीशन में भी ऐसी सूजन देखने को मिलती है। उसके अलावा देखें तो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स आप ले रहे हो तो उसकी वजह से भी ऐसी angioedema सूजन देखने को मिल सकती है। आप ज़्यादा एक्सरसाइज करते हो, स्ट्रेनसली एक्सरसाइज करते हो तो उसकी वजह से भी ऐसी सूजन देखने को मिल सकती है। उसके अलावा देखें तो लपस जो एक ऑटो इम्यून डिजीज़ होता है उसकी वजह से, और उसके अलावा देखें तो लिम्फोमा जैसा कैंसर होता है, इस कंडीशन में भी ऐसी सूजन देखने को मिल सकती है। नाउ अब डिस्कस करते हैं इसके सिम्टम्स। तो सिम्टम में हमें ऐसी सूजन देखने को मिलेगी और रैशेस भी देखने को मिल सकते हैं, और आप में उस रैशेस के आप में उनके ऊपर खुजली भी आ सकती है। ओके, ऐसे ईची रैशेस भी देखने को मिल सकते हैं और ये यूजुअली अपने आप ही सेटल हो जाते हैं। उसके अलावा और भी सिम्टम होते हैं और वो ज़्यादा इतने कॉमन नहीं होते, लेकिन होते हैं, जैसे कि आप में अगर यहाँ पे anaphylactic shock बन जाता है तो उसकी वजह से आप में सांस लेने में परेशानी रह सकती है। उसके अलावा देखें तो कईयों में लाल आँख बन जाती है और आप आँख में ऐसे इरिटेशंस होता हो, चिड़चिड़ापन होना आँख में, तो ऐसा महसूस होना। उसके अलावा देखें तो कईयों में पेट में दर्द रह सकता है, कईयों में डायरिया रह सकता है, दस्त रह सकता है। उसके अलावा देखें तो कईयों में ऐसी मूर्छा भी आना, फेंटिंग हो सकता है, चक्कर आना, तो ये सब सिम्टम देखने को मिल सकते हैं। नाउ अब डिस्कस करते हैं इन्वेस्टिगेशंस। तो इन्वेस्टिगेशंस में आप स्किन प्रिक टेस्ट करवा सकते हो, आप इमेज में देख सकते हो ऐसा जैसे ट्यूबरकुलिन टेस्ट था वैसे ही यहाँ पे ऐसे स्किन प्रिक टेस्ट करवाना होता है। ओके, आपको किसी चीज़ की एलर्जी है तो उसको आपकी स्किन के साथ में ऐसे संपर्क में लाके फेंकते हैं कि आप में ऐसे रेड रेड बन जाता है या फिर नहीं, रैशेस बन जाते हैं या फिर नहीं, तो ये टेस्ट करना रहता है। उसके अलावा देखिए तो आप में ब्लड टेस्ट करना रहता है। ब्लड टेस्ट क्यों? क्योंकि आपका जब आपको किसी चीज़ की एलर्जी है तो आपका जो इम्यून सिस्टम है उसके खिलाफ एक्टिव होता है, तो उसको देखने के लिए आप ब्लड टेस्ट करवा सकते हो। उसके अलावा देखिए तो आप ब्लड सी वन एस्टरेज जो inhibitor, C one inhibitor protein है उसकी डेफिशिएंसी है या फिर नहीं, तो उसको भी देख सकते हो। नाउ अब डिस्कस करते हैं इसके ट्रीटमेंट। तो ट्रीटमेंट में अगर आप में एलर्जिक shock बन जाता है, जो हमने आगे डिस्कस किया anaphylactic shock बन जाता है, तो उसमें इपिनेफ्रिन होता है, एड्रेनालिन होते हैं, तो उनके इंजेक्शन लेने होते हैं। उसके अलावा देखें तो आपको किसी चीज़ की एलर्जी है, जैसे कि दूध है, अंडे है, सेल्फिश है, तो उनसे दूर रहना है। ओके, आप एंटीहिस्टामाइन दवाई ले सकते हो। उसके अलावा देखें तो सूजन को कम करे वैसे स्टीरॉयड, जैसे कि कॉर्टिकोस्टीरॉइड्स है, तो उनका आप यूज़ कर सकते हो। तो आई होप आपको angioedema के बारे में जनरल इंट्रो मिल गया होगा। Thank you.